देश भर में बच्चों के स्वास्थ्य में सुधार के उद्देश्य से यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी ने बुधवार को राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम का महाराष्ट्र के पालघर में उद्घाटन किया। 18 साल से कम उम्र के करीब 27 करोड़ बच्चों को चरणबद्ध तरीके से इस कार्यक्रम के तहत लाया जाएगा। उन्होंने कहा कि बच्चे देश के भविष्य हैं और उनकी अच्छी देखभाल को लेकर हमें चिंता है। साथ ही कुपोषण और शिशु मृत्यु दर हमारे सामने बड़ी चुनौतियाँ हैं।
हमारे सामने अभी भी कई चुनौतियाँ हैं। राष्ट्रीय स्तर पर शिशु मृत्यु दर अभी भी अधिक है। देश के 40 प्रतिशत बच्चे कुपोषण के शिकार हैं, जो हमारे लिए गहरी चिंता का विषय है।
सोनिया गांधी ने कहा कि महिलाओं की सुरक्षा सरकार की प्राथमिकता है। इस दिशा में उन्होंने हाल ही में सरकार द्वारा लाए गए अध्यादेश का ज़िक्र भी किया।
घरेलू हिंसा से उनकी सुरक्षा और पैतृक संपत्ति में हिस्सा देने का कानून भी लागू किया है। आजीविका योजना, उनके इस योजना के अंतर्गत महिला स्वयं सहायता समूह को बड़े पैमाने पर बैंकों से जोड़कर उनकी आमदनी को बढ़ाने की व्यवस्था की गई है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री गुलाम नबी आज़ाद ने राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम की योजना के शुभारंभ पर कहा कि हमें देश के बच्चों के स्वास्थ्य पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना होगा।
पूरे विश्व बच्चों के स्वास्थ्य के लिए और कार्यक्रम बनाने होंगे और उन कार्यक्रमों का प्रचार पूरे विश्व में करना होगा। तकरीबन दो करोड़ बच्चे सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में जन्म लेते हैं। इस कार्यक्रम के द्वारा वहीं उनका इलाज करना शुरू होगा।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के National Rural Health Mission के अंतर्गत शुरू किए जा रहे इस कार्यक्रम का उद्देश्य बच्चों में शुरुआत में ही जन्मजात कमियों और बीमारियों का पता लगाकर उनके जीवन में सुधार करना है। इस कार्यक्रम में ठाणे के पालघर में करीब बीस हज़ार बच्चों को फ़ायदा होने की उम्मीद है।
राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम द्वारा ना ही उनको एक उत्तम स्वास्थ्य मिलेगा, बल्कि आने वाला उनका भविष्य भी काफी सुनहरा होगा। कैमरामैन रविंद्र के साथ शिशिर शेलार, डीडी news, मुंबई।